आज की वीडियो में बात करेंगे कि किस एप्लीकेशन के द्वारा आप किस तरह से loan ले सकते हैं। यहाँ पर loan लेना बहुत ही आसान है। यहाँ पर आप दो लाख, तीन लाख जितनी loan लेना चाहते हैं वो आपको मिल जाती है और बहुत ही इंस्टेंट तरीके से मिलती है। यहाँ पर मैं आपको इसकी पूरी जानकारी बताऊंगा। यहाँ पर आप आधार कार्ड और पैन कार्ड के द्वारा loan ले सकते हैं, जो कि तुरंत के तुरंत आपके अकाउंट में डिस्ट्रीब्यूट कर दी जाती है। तो चलिए, अगर आप इस loan को लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको इस इंस्टेंट लाइन एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। ये एप्लीकेशन है, इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। मैंने इसे पहले से डाउनलोड कर रखा है तो मैं इसे ओपन करूंगा। ओपन करते ही इसका इंटरफेस इस तरह से देखने को मिलेगा kissht एप्लीकेशन का। यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर दो लाख का ऑप्शन आ जाता है, यानी कि हम इससे दो लाख रुपए तक का फास्ट कैश ले सकते हैं और जो हमें पैसे मिलेंगे चौबीस महीने के अंदर हमें पूरे करने होंगे। और इस पर लो इंटरेस्ट रेट मांगा जाता है, यानी कि यहाँ पर आपको अठारह परसेंट के हिसाब से आपको इंटरेस्ट रेट देना होगा जो आप loan लेते हैं। अब loan लेने के लिए आपको अप्लाई नाउ का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे और अगर आपके पास कोई पहले से loan चल रही है तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा loan का। आप यहाँ पर loan देख सकते हैं कि आपके पास कौन सी क्रेडिट की loan चल रही है, किस्त की loan चल रही है, क्लोज loan कितनी है, यहाँ पर आप जानकारी ले सकते हैं। अब हम इसे अप्लाई कर लेते हैं। अप्लाई के लिए अप्लाई पर क्लिक करेंगे। इसके लिए आपको एक मोबाइल नंबर की जरूरत होती है। जो भी आप यहाँ पर loan लेंगे वो आधार कार्ड और पैन कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर होना चाहिए। इसके बाद आपको कुछ यहाँ पर कंडीशन इसकी अप्लाई करनी होती है, कुछ परमिशन आपको अलाउड करनी होती है। इसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपकी सारी डिटेल को चेक करने के बाद आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आ जाता है। जैसे कि पहले दो हज-, दो लाख रुपए तक दिखा रखा था, तो यहाँ पर हमारे तीस हजार रुपए तक अप्रूव किए गए हैं। याद रहे कि जो यहाँ पर आप loan लेंगे वो आरबीआई रजिस्टर्ड दिखाया गया है इसको। और loan लेने के लिए आपको लेट्स गेट स्टार्ट पर क्लिक करना है। Let's start पर क्लिक करेंगे तो अब आपको यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर देना होगा, जो कि पैन कार्ड नंबर आपको मेंशन होता है आपके पैन कार्ड पर, वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। इस तरह से पैन कार्ड नंबर दिखाई देता है पैन कार्ड पर। पैन कार्ड लगाने के बाद आपकी डिटेल है जो पैन कार्ड की यहाँ पर शो करेंगी कि आपने पैन कार्ड का नंबर क्या लगाया है, नाम क्या है, लास्ट नेम क्या है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एग्री का, आपको एग्री करना है। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो अब आपके सामने ऑप्शन आएगा सिलेक्ट योर जेंडर का, यानी कि आप मेल हैं या फीमेल हैं, आप इनमें से कोई भी चॉइस कर सकते हैं। मेल हैं तो आपको यहाँ पर मेल पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आपको कैलेंडर चॉइस करके अपनी डेट ऑफ बर्थ है वो चॉइस करनी है। अब यहाँ पर आपसे पूछेगा कि आप जो loan ले रहे हैं वो किस पर्पज के ले रहे हैं, आप यहाँ पर अदर दिखा सकते हैं, ठीक है, आपको अदर दिखाएंगे और इन दोनों ऑप्शन पर आपको टिक लगाना है और प्रोसीड क्लिक करना है।
अब यहाँ पर आपके सामने आ जाता है आपका करंट एड्रेस क्या है, रेजिडेंस एड्रेस क्या है। तो आपको यहाँ पर अपना house number, room number, address ये सारा भर देना है आपको। जैसे पिन कोड, आपका खुद का मकान है या फिर रेंटेड है, आप यहाँ पर इस तरह से दिखाएंगे। और आप जो रेजिडेंस है आपका वो कितने दिन से आप इस रेजिडेंस पर रह रहे हैं, जैसे कि भाई 2 साल, 3 साल, 20 साल, इस तरह से आपको यहाँ पर रेजिडेंस दिखाना होगा। और इसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना होगा। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद अब आपसे पूछेगा आपके एम्प्लॉयमेंट डिटेल के बारे में, यानी कि आप क्या काम करते हैं आपको दिखाना होगा। जैसे कि अगर आपको कोई सैलरी मिलती है तो आप सैलरी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद ऑप्शन आता है सेल्फ एम्प्लॉयड या फिर ओवन बिजनेस। ओवन बिजनेस का मतलब खुद का बिजनेस या फिर खुद की दुकान हो तो वो आपको दिखाना होगा। अगर आप नॉट एम्प्लॉयड हैं तो आप नॉट एम्प्लॉयड पर क्लिक करेंगे। इसमें आप स्टूडेंट हो सकते हैं या फिर कोई और मजदूरी करते हैं तो यहाँ पर आ जाते हैं। तो हम इस पर सैलरी वाले हैं तो सैलरी पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपसे पूछता है कि आपको सैलरी कितनी मिलती है, तो आप क्या काम करते हैं, आपकी मंथली इनकम कितनी है और आपके क्रेडिट है जो आपको चेक से मिलती है, कैश से मिलती है, और आपकी मंथली इनकम यानी कि ईएमआई होती है कितनी होगी। तो यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करके इन डिटेल को फिल कर लेना है। नेक्स्ट आएंगे तो अब आपके सामने यहाँ पर रेफरेंस मांगा जाता है कि आप यहाँ पर 2 गवाह बना सकते हैं, कोई भी रेफरेंस दे सकते हैं, जैसे कि फादर, मदर, जो भी आप यहाँ पर रेफरेंस देंगे उनका नाम और मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर फिल करना होगा। जैसे कि मोबाइल नंबर, उसके बाद नंबर, फिर इसके बाद आप चाहें तो फ्रेंड का भी मोबाइल नंबर दे सकते हैं और नाम दे सकते हैं। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड का, प्रोसीड पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो आपके सामने आ जाता है जनरेट ई आधार कार्ड। आपको ई आधार वाले कॉलम पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा कंफर्म का, कंफर्म कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। उससे पहले आपको अपने 12 डिजिट का जो मोबाइल आधार नंबर होता है वो यहाँ पर भरना होगा। ये कैप्चा है जो आपको इसमें फिल करना होगा। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करना होगा। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद एक ओटीपी आपके नंबर पर सेंड किया जाता है। याद रहे कि जो भी आपके आधार कार्ड में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसी पर आपके 6 डिजिट का एक नंबर सेंड किया जाएगा, जो कि आपको यहाँ पर फिल करना है और सबमिट पर क्लिक करके इसे कंप्लीट करना है। अब यहाँ पर ऑप्शन आएगा आपके सामने सेल्फी कैप्चर का। अब जो आपको सेल्फी लेनी है वो आपको दीवार के पास ले सकते हैं। याद रहे जो भी आपकी दीवार है वो प्लेन होनी चाहिए और वहां पर आपकी तस्वीर है जो साफ आनी चाहिए। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना फेस दिखाना है और इसके बाद आपको एक कैमरा आइकन पर क्लिक करके एक सेल्फी कैप्चर कर लेनी है। इसके बाद आपको जो अमाउंट होती है वो यहाँ पर दिखा दी जाती है। जो ये अमाउंट होगी वो आपके पैन कार्ड, आपके सिविल स्कोर पर डिपेंड करेगी। जैसे कि अब हमारे केस में यहाँ पर सात हज़ार रुपये की बैलेंस दिखा रहा है। आप इसकी व्यू डिटेल करके इस पर देख सकते हैं कि आपकी ईएमआई कितनी बनेगी। अब यहाँ पर जो आपको अमाउंट मिलेगी आपके अकाउंट में वो मिलेगी पचपन सौ अड़तीस रुपये।
और जो आपकी टोटल अमाउंट होगी वो होगी सात हज़ार बावन रुपये। इसके बाद आपको ये भरनी होगी और ये आपको टोटल अकाउंट में मिलनी है। इसके बाद आपकी फास्ट इंस्टॉलमेंट कब की है तो यहाँ पर डेट दिखा दी जाती है, कितनी अमाउंट मिली है और कितने दिनों के लिए मिली है वो यहाँ पर दिखाया जाता है। अब आपको अगर ये अमाउंट लेना है तो आपको सिंपल सा यहाँ पर नीचे की ओर आएंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा बैंक अकाउंट का। आपको ऐड बैंक अकाउंट क्लिक करके अपनी बैंक की डिटेल फिल कर लेनी है। ध्यान रहे जो भी अकाउंट यहाँ पर आप फिल करेंगे वो अच्छी तरह से चेक कर लेना है। इसके बाद ही अपने अकाउंट में अपनी loan को ले सकते हैं। Thank you for watching this video.